Hello my dear students, तो बायोटेक्नोलॉजी का एंड आ गया है बच्चों। बस अब हमारे एक दो टॉप एक दो लेक्चर्स में this topic will be finished. I think आप लोगों ने बहुत अच्छे से इस टॉपिक को समझा होगा और आपको मज़ा भी आया होगा, क्योंकि बायोटेक बहुत ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है। जिन बच्चों ने साथ में प्रैक्टिस की है, एमसीक्यूज़ किए हैं, उनका तो ये टॉपिक काफ़ी स्ट्रांग हो गया होगा। जिन्होंने नहीं की है, अभी भी टाइम है, you can do it now, क्योंकि अभी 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 जो भी कॉन्सेप्ट्स आपने पढ़े हैं वो फ्रेश हैं आपके माइंड में, तो साथ साथ में अगर आप क्वेश्चन रिवाइज कर लेंगे that will be very very beneficial for you. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के टॉपिक के साथ, that is Transgenic animals, है ना। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग इस चैप्टर में बायोटेक की एप्लीकेशंस पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने एग्रीकल्चरल और मेडिकल एप्लीकेशंस डिस्कस कर ली हैं। अब आता है इसका last part, that is Transgenic animals, जो कि आपको पता है ट्रांसजेनिक वर्ड का meaning, this is not a new term for you. मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि कोई भी ऑर्गेनिज्म में अगर जेनेटिक चेंजेस हो रहे हैं, ट्रांस यानी चेंज, ट्रांसफॉर्मेशन जैसे आप बोलते हैं, और जेनिक यानी जीन, तो अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म में कोई जीन चेंज कर रहे हैं हम और वो इंटेंशनली चेंज कर रहे हैं, अपने आप होता है, that is mutation. But अगर हम इंटेंशनली किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म, किसी दूसरी स्पीशीज़ का जीन निकालकर किसी ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र करते हैं और वो जीन उसमें जाकर खुद को एक्सप्रेस करके कोई प्रोडक्ट बनाता है या उसमें कोई भी फिनोटाइपिक चेंज आता है उसकी वजह से, तो इस तरह के ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं Transgenic organisms. They can also call GMO, genetically modified organisms. ठीक है, अगर इसी डेफिनेशन में हम एनिमल्स कह दें, ऑर्गेनिज्म की जगह अगर हम वर्ड यूज़ कर दें कि the animals which are genetically manipulated, तो उन्हीं को आप कह देंगे Transgenic animals और जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल्स। ठीक है, क्लियर। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। इस टॉपिक में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना बच्चों, this is a quite simple topic. इसमें बस आपको एनिमल्स की डेफिनेशन पता होनी चाहिए Transgenic animals की, और इनके क्या क्या एप्लीकेशंस है, कहाँ कहाँ इन्हें यूज़ करते हैं हम, वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो डेफिनेशन सिंपल है, हम लिख लेते हैं। अभी मैंने आपको बताया animals, animals that have manipulated DNA, जिनका डीएनए मैनिपुलेट किया गया है, मैनिपुलेटेड डीएनए, ठीक है, या जीन भी लिख सकते हैं आप, विच पजेस, और उस मैनिपुलेशन की वजह से उनमें क्या है, विच पजेस एंड एक्सप्रेस, जिनमें प्रेजेंट भी है और सबसे इंपॉर्टेंट बात एक्सप्रेस भी तो होना चाहिए ना वो जीन, तभी तो हमारे लिए यूजफुल है। Which possess and express a foreign gene. The animals that have manipulated DNA and possess, and कर देते हैं यहाँ पर हम बच्चों, and possess What possess a foreign gene are called transgenic animals. Simple definition आप अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, बस आपको पता होना चाहिए कि Transgenic animals क्या हैं। कुछ एग्जाम्पल्स बता सकते हैं आप? सबसे कॉमन एग्जाम्पल तो आपने सुनी रखा होगा, येस माइस, है ना। उनके अलावा कई जगह आप लोगों ने शीप के एग्जाम्पल पढ़े हैं बच्चों। शीप में भी कई सारे मॉडिफिकेशंस किए जाते हैं क्योंकि आपको पता है शीप इकोनॉमिकली यूजफुल एनिमल है, तो उससे मिल्क भी मिलता है, तो किसी प्रोडक्ट को उसके मिल्क के थ्रू भी आइसोलेट किया जा सकता है। अभी हम ऐसा एक एग्जांपल डिस्कस करेंगे। या शीप में कुछ मॉडिफिकेशंस करके जो वूल की क्वालिटी है, अमाउंट है, यील्ड है, उसको भी बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, क्लियर। तो ट्रांसजेनिक माइस, और माइस में क्यों किया जाता है? Because mice is the favourite animal for the researchers, सबसे ज़्यादा रिसर्चेज होती हैं माइस पर। ठीक है, तो ट्रांसजेनिक माइस, कोई भी मान लो जीन को स्टडी करना है कि किसी जीन का, किसी डिजीज़ का जीन से क्या कोरिलेशन है, उसको अगर स्टडी करना है तो इस तरह के जीन्स को माइस में इंसर्ट करते हैं और फिर माइस की बॉडी पर उन जीन्स के इफेक्ट को देखते हैं। तो डिजीज़ को या किसी जीन को रेगुलर स्टडी करने के लिए mice are very commonly used. ठीक है, ट्रांसजेनिक माइस, एक मैंने आपको बताया ट्रांसजेनिक शीप, कैटल्स में भी बहुत कॉमनली किया जाता है क्योंकि कैटल्स डेयरी फार्मिंग, पूरा डेयरी इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं, तो काउज वगैरह में हाई यील्डिंग जीन्स इंट्रोड्यूस करवा के ट्रांसजेनिक काउ प्रोड्यूस की जा सकती हैं। या काउ मिल्क से, मिल्क तो प्रोड्यूस करती ही हैं वो, मान लीजिए किसी पर्टिकुलर डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए कोई मेडिसिन हमें चाहिए, है ना, मेडिसिन मतलब medicine in the form of enzyme जो ऑलरेडी ह्यूमन बॉडी में बनता है, लेकिन किसी पर्सन में वो एंजाइम नहीं बन पा रहा है, तो हम उस जीन को काउ में इंट्रोड्यूस कर दें तो काउ के मिल्क में वो प्रोडक्ट भी प्रेजेंट होगा और मिल्क से वो प्रोडक्ट आइसोलेट करके उसको एज अ मेडिसिन अवेलेबल करवा सकते हैं, डायरेक्टली उस मिल्क को मेडिसिनल मिल्क के फॉर्म में अवेलेबल करवा सकते हैं। ठीक है, क्लियर। तो माइस, शीप, कैटल्स, रैबिट्स भी दिया है आपकी बुक में, पिग्स पे भी काफ़ी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, ट्रांसजेनिक पिग्स भी क्रिएट किए गए हैं। ठीक है, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, और भी लंबी हो सकती है ये लिस्ट। और यहाँ पर एनसीईआरटी ने एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है जिस पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, है बहुत ईजी, कि almost 95% of existing transgenic animals, जितने भी वर्ल्ड में ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं उनमें से 95% ट्रांसजेनिक एनिमल्स कौन हैं बच्चों? आर माइस, ध्यान रखिएगा। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो ट्रांसजेनिक ट्रांसजेनेसिस किया जाता है वो माइस पर किया जाता है for the research and study purpose. ठीक है, क्लियर, सिंपली डेफिनेशन हो गई। अब हम इसके यूजेस देख लेते हैं, एप्लीकेशंस क्या क्या हैं, इसे आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं एप्लीकेशंस डिस्कस कर, कर लेते हैं हम इसके बाद, या चलिए यहीं पे लिख लेते हैं, नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट आता है हमारा एप्लीकेशंस। ठीक है, एप्लीकेशंस ये बच्चों थोड़ा थ्योरेटिकल टॉपिक है, इसमें बहुत ज़्यादा ऐसी कुछ चीज़ें नहीं है जो समझाने की हो, बस आपको मेन मेन की पॉइंट्स याद होने चाहिए। अगर NEET में ऑप्शन में कोई पॉइंट आता है तो you have to choose, अगर बोर्ड में क्वेश्चन आता है write some applications of transgenic animals, then you have to write these points. ठीक है, तो एप्लीकेशंस में सबसे पहले फर्स्ट है जो आपकी बुक में दिया, हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग पढ़ लेते हैं, normal physiology and development. Normal physiology and development. यानी अगर हमें किसी भी कोई फैक्टर है, मान लीजिए हमारी बॉडी में कोई हार्मोन है, कोई ग्रोथ फैक्टर है, उसका हमारी बॉडी वो, वो जीन ने कैसे बनाया और उसके बनने के बाद हमारी ग्रोथ पे उसका क्या इफेक्ट होता है, या जो भी उससे रिलेटेड फिजियोलॉजिकल फंक्शन है हमारी बॉडी में वो कैसे चेंज होता है, उस फैक्टर के एक्सेस से या उस फैक्टर की डेफिशिएंसी से क्या-क्या चेंजेस आते हैं, अगर इन सारी बातों को हम स्टडी करना चाहते हैं तो उसके लिए जो बेस्ट ट्रांसजेनिक मॉडल्स हैं वो है माइस। तो माइस में इस तरह के जीन्स को जो इन ग्रोथ फैक्टर्स को या हार्मोन्स को बनाते हैं, पहले उन जीन्स को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उनको ह्यूमन सेल के डीएनए से आइसोलेट करके उस जीन को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करेंगे और फिर उन जीन्स की मल्टीपल कॉपीज करके उन्हें माइस में इंट्रोड्यूस करेंगे एम्ब्रियोनिक स्टेज में। तो जो एडल्ट माइस होगा उसमें उसके फीचर्स आएंगे। जैसे जैसे माइस की ग्रोथ होगी वैसे वैसे उस हार्मोन या उस फैक्टर का इफेक्ट भी माइस में देखा जाएगा और उसे कंपेयर किया जाएगा एक नॉर्मल माइस के साथ, जिससे हमें उसके बारे में पता चल जाएगा। ठीक है, तो इस तरह जितने भी मेन, मेन, मेनली जो फैक्टर्स हार्मोन्स हैं उनको स्टडी किया जाता है वो इसी तरह से किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ट्रांसजेनेसिस किया ना हमने, माइस में अगर एक नया जीन इंट्रोड्यूस किया तो वो ट्रांसजेनिक माइस हो गया। क्लियर? तो सिंपली यहाँ पे आप, अ, इसको चाहें तो एक्सप्लेनेशन लिखें या सिंपली शॉर्ट में लिख लेते हैं। चलिए हम कि कैसे यूजफुल है इनमें transgenic animals to study, to study effect and regulation of gene. किसी जीन का बॉडी पर क्या इफेक्ट होता है और वो कैसे रेगुलेट होता है। To study the effect and regulation of gene transgenic mice are designed. ठीक है, और इसका एक एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी ने दिया है that is effect of insulin like growth factor, insulin like growth factor. और भी बहुत सारे ह्यूमन का जो ग्रोथ हार्मोन है उसको स्टडी करते हैं, या कोई हार्मोन का एक्शन देखना है, वो जीन जब हार्मोन को बना रहा है वो कैसे करता है। दोनों तरीके होते हैं। जब तक बायोटेक्नोलॉजी नहीं था तब तक हार्मोन को इंजेक्ट करके देखते थे, उस फैक्टर को इंजेक्ट करके देखते थे, बट वो तो हम एक एडल्ट स्टेज के बाद एक मतलब एक एटलीस्ट जब माइस बॉर्न हो जाएगा उसके बाद ही देख सकते हैं और एक पर्टिकुलर लिमिट में ही आप इंजेक्ट कर सकते हैं। बट यहाँ तो आपने सीधा माइस में जीन ही इंसर्ट कर दिया, तो अगर जीन उसमें इंसर्ट हो गया एम्ब्रियोनिक स्टेज में तो अब उसकी हर सेल में वो जीन है और वो प्रोडक्ट भी बनाएगा, तो उस प्रोडक्ट का स्टार्टिंग से लेकर एंड तक उस माइस के लाइफ साइकिल पे क्या इफेक्ट हो रहा है उसको बहुत इजीली स्टडी किया जा सकता है। ये ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिजम्स का एक बेनिफिट है। ठीक है, सिंपल। देन सेकेंड यूज क्या है इनका, इसको रब कर दें, डेफिनेशन यू हैव नोटेड, या पूरा ही नोट कर लीजिए आप, इसको स्नैपशॉट लीजिए, मैं पूरा ही रब कर देती हूँ, फिर हम नेक्स्ट एप्लीकेशन डिस्कस कर लेंगे।
डन, ठीक है। सेकेंड एप्लीकेशन है, जैसे हमने नॉर्मल, अ, जीन को स्टडी किया वैसे ही डिजीज़ कॉजिंग जीन्स को भी स्टडी किया जा सकता है। तो second is study of disease, या तो जैसे जेनेटिक डिसऑर्डर में जिनकी वजह से डिजीज़ होती है ऐसे जीन्स, या फिर किसी भी डिजीज़ का जेनेटिक, अ, क्या, अ, को-, कोरिलेशन है वो भी जीन्स की हेल्प से स्टडी किया जा सकता है, मतलब Transgenic animals की हेल्प से स्टडी किया जा सकता है। आपके बुक में लिखा है सिंपली कि कई सारे ट्रांसजेनिक मॉडल्स बनाए गए हैं जिन्हें, अ, ह्यूमन डिजीजेस को जिनमें स्टडी किया जाता है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, कैंसर या सिस्टिक फाइब्रोसिस, ठीक है, एल्जीमर्स। एल्जीमर्स आपको पता है क्या होता है? आप लोगों ने जब नर्वस सिस्टम पढ़ा होगा इलेवेंथ में, तब आपने पढ़ा होगा कि जैसे जैसे एज बढ़ती है, एक तरीके का डीजनरेटिव डिसऑर्डर मान सकते हैं आप, एज बढ़ने के साथ साथ न्यूरॉन्स का डीजनरेशन होता है और डीजनरेशन, न्यूरॉन डीजनरेशन की वजह से उस पर्सन की मेमोरी बहुत कम होती जाती है। इवन वो बहुत जो अपने फैमिली के रिलेटिव्स हैं उनको भी आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है कुछ कुछ समय के लिए। बीच बीच में उसको इस तरह के अटैक्स होते हैं कि मतलब टाइम होता है कि, अ, इस टाइम पर वो अचानक से सब कुछ भूल गया, वो बिल्कुल ब्लैंक है, अपने किसी, अ, पास्ट की मेमोरी में पहुँच गया, ठीक है। और वो अपने जो, अ, जो इवन उसका घर का एड्रेस क्या है, ये पाथवे जिस पे वो रोज़ जाता है, वो सारी चीज़ें आपने शायद कई मूवीज़ देखी हो, अल्जाइमर से रिलेटेड कई सारी मूवीज़ बनी है। तो अल्जाइमर्स, अ, एक बहुत ही कॉमन डिजीज़ है जो डिप्रेशन वगैरह से भी रिलेटेड है। जो लोग बहुत ज़्यादा इस तरह की कंडीशंस में रहते हैं उनमें ये और भी ज़्यादा देखा गया, अदरवाइज एज रिलेटेड है, किसी में भी हो सकता है। तो अल्जाइमर के क्यों हो रहा है, ऐसे कौन से जीन्स हैं जो न्यूरॉन डीजनरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, क्योंकि हर किसी में तो नहीं हो रहा, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है। तो इसका क्या जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है, ऐसे जीन्स को स्टडी करने के लिए अगेन एनिमल्स में उन जीन्स को इंट्रोड्यूस करते हैं, उसके इफेक्ट को देखते हैं और फिर उस डिजीज़ के बारे में, अ, पूरी नॉलेज हो जाती है। और उसके ट्रीटमेंट्स से भी रिलेटेड स्टडी यहाँ पे की जा सकती है कि मान लीजिए कोई नया ट्रीटमेंट बनाया, अब हमें देखना है कि उसका इफेक्ट कितना है, तो उसके लिए पहले डिजीज़ कॉज करनी पड़ेगी एनिमल में। तो इसलिए क्योंकि हमेशा कोई भी क्लिनिकल ट्रायल होता है ना बच्चों, तो उसमें पहले वो क्लिनिकल ट्रायल एनिमल्स पे किया जाता है, फिर एनिमल्स पे जब सक्सेसफुल रिजल्ट आते हैं तो फिर नेक्स्ट फेज में ह्यूमंस पर जो वॉलंटरी, जो वॉलंटियर्स होते हैं, जो खुद उनको बता दिया जाता है कि ये ये इफेक्ट हो सकते हैं, जो डिजीज पर्सन है उन पर भी वो क्लिनिकल ट्रायल्स करके देखे जाते हैं, ठीक है, क्लियर। तो एनिमल्स तो ज़रूरी हैं ही क्लिनिकल ट्रायल के लिए, तो बायोटेक्नोलॉजी से हम उन्हें ट्रांसजेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो स्टडी ऑफ डिजीज़ में सिंपली आप लिख सकते हैं कि, अ, many transgenic, many transgenic animals are designed to study effect of disease and its treatment.
ठीक है, effect of disease and treatment on human, या इससे आप कंफ्यूज हो सकते हैं, सो इसको ऐसे लिख दीजिए, effect of disease and its treatment, uh, as human models. उनको हम Transgenic animals को ह्यूमन मॉडल से कंपेयर कर रहे हैं कि ह्यूमन डिजीज, जस्ट अ मिनट बच्चों, ट्रांसजेनिक मॉडल ह्यूमन नहीं है, मॉडल तो ये एनिमल है, ट्रांसजेनिक मॉडल तो हम इस एनिमल को कहेंगे, are design to study effect of disease and its treatment as on human, यही सही था, इसी को लिख लीजिए आप, ठीक है, क्लियर। तो सिंपली मतलब यहाँ पे थ्योरी लिखना मैटर नहीं करता, बस आपको उसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। Transgenic animals में इस तरह के क्वेश्चंस बिल्कुल भी नहीं आते कि आप पूरी पूरी थ्योरी लिखें, आपको सिर्फ इनके जो की पॉइंट्स हैं ना उनका मीनिंग पता होना चाहिए और कुछ एग्जाम्पल्स पता होने चाहिए, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल्स लिख लेते हैं हम, अ, कौन-कौन सी डिजीज़ के लिए ट्रांसजेनिक मॉडल्स तैयार किए गए हैं, जैसे कि cancer, cystic fibrosis. Cystic fibrosis कहाँ पढ़ा था, याद है किसी को? जेनेटिक्स में आपने ये पढ़ा था, यस, ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर्स में, है ना, या ऑटोसोमल रेसेसिव में, सोच के बताओ। मैम बोल रही है ऑटोसोमल डोमिनेंट तो डोमिनेंट नहीं, ये ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर था, डोमिनेंट में था myotonic dystrophy, if you remember, है ना। सिस्टिक फाइब्रोसिस की डिटेल्स आपने नहीं पढ़ी थी, एनसीईआरटी में नहीं दे रखी, वैसे अगर आपने पढ़ी हो तो आपको पता है इसमें जगह जगह बॉडी में फाइब्रस नोड्यूल्स, सिस्ट बन जाती हैं, ठीक है, जिनकी वजह से उस ऑर्गन में डिसफंक्शनिंग की प्रॉब्लम होती है, लंग्स में बन सकती है, लिवर में बन सकती है, any of the body organ, ठीक है। तो सिस्टिक फाइब्रोसिस को स्टडी करने के लिए, क्योंकि ये एक जेनेटिक ऑर्डर है ऑटोसोमल रेसेसिव, तो किसकी वजह से ये हो रहा है उसके लिए देखते हैं, ठीक है, just a minute. Then Alzheimer's, जो मैंने आपको अभी बताया, न्यूरॉन रिलेटेड डिसऑर्डर है, और रूमेटॉइड आर्थराइटिस, यस, जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है ना बच्चों, इनके कॉज भी बहुत ज़्यादा अभी तक पता नहीं है, तो इस तरह यही माना जाता है कि ये किसी ना किसी जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन से रिलेटेड होंगे, है ना। इस तरह के जीन्स होते होंगे कुछ लोगों में जो इम्यून सिस्टम को, अ, सेंसिटिव बनाते हैं और वो खुद के ही एंटीजेंस के लिए एंटीबॉडीज़ बनाने लग जाता है। तो इस तरह के डिसऑर्डर्स को स्टडी करने के लिए ट्रांसजेनिक मॉडल्स आर प्रिपेयर्ड, ठीक है, क्लियर। देन थर्ड एप्लीकेशन आती है, this is very important, Biological product. अगर क्वेश्चन बनता है Transgenic animals में तो सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस टॉपिक पे क्वेश्चन बनने के, इस पे आप स्टार बना दीजिएगा। Biological products क्या होते हैं, आप सभी को पता है कि मेडिकल में बहुत सारी मेडिसिन्स रिक्वायर्ड होती हैं अलग-अलग, अ, डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए। तो अगर उन मेडिसिन्स में से कोई ऐसा, अगर किसी इस, इन डिसऑर्डर में कोई ऐसा डिसऑर्डर है जो किसी पर्टिकुलर एंजाइम की डेफिशिएंसी से हो रहा है या किसी भी प्रोडक्ट की डेफिशिएंसी से हो रहा है और वो प्रोडक्ट ऑलरेडी ह्यूमन बींग्स में बनता है, बट उस पर्सन में क्या हुआ कि कोई भी जेनेटिक डिफेक्ट है या किसी भी वजह से वो प्रोटीन नहीं बन पा रही है, तो डेफिशिएंसी डिजीज़ होगी, है ना। तो उस डेफिशिएंसी डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए क्या चाहिए होगा आपको? वही प्रोटीन जिसकी डेफिशिएंसी हुई है। बहुत सारे केसेस आपने पढ़े, जैसे हीमोफीलिया में एंटी हीमोफिलिक फैक्टर रिक्वायर्ड है, एक एडीए डेफिशिएंसी में एडीए एंजाइम के इंजेक्शंस देने हैं, है ना। तो इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं जो ऑलरेडी ह्यूमंस में बनते हैं बट उस पेशेंट में नहीं बन रहे हैं, ठीक है, उन प्रोडक्ट्स को या तो लेबोरेटरी में बनाएं हम, या बायोटेक्नोलॉजी ने Transgenic animals के थ्रू हमें एक रास्ता और बताया, वो ये कि ऐसे एनिमल्स जो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, यानी कि कैटल्स हो गए सबसे इंपॉर्टेंट, शीप है, काउज हैं, इनमें क्या करें हम, इनमें उस जीन को इंट्रोड्यूस करें जो उस प्रोटीन के लिए कोड करता है, ठीक है। अब क्योंकि इन एनिमल्स के मिल्क को यूज़ तो किया ही जाता है, तो जब ये एनिमल्स, इन एनिमल्स के बॉडी में अगर एम्ब्रियोनिक स्टेज में आपने वो जीन इंसर्ट कर दिया तो वो जीन क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा, हर सेल में होगा, और वो जीन एक्सप्रेस भी करना चाहिए, वो तो बायोटेक्नोलॉजी का फर्स्ट पर्पज़ है। तो वो प्रोडक्ट बनाएगा उन एनिमल्स में, और उस प्रोडक्ट को हम क्या करेंगे, उन एनिमल्स के प्रोडक्ट से आइसोलेट कर लेंगे, ठीक है। या जैसे कि काउ मिल्क है तो काउ मिल्क से उस पर्टिकुलर प्रोटीन को, उस एंजाइम को निकाल लेंगे, या अगर डायरेक्टली यूज़ करना पॉसिबल है तो काउ मिल्क को डायरेक्टली उसको एज अ मेडिसिनल मिल्क जैसा मैंने पहले कहा अवेलेबल करवा देंगे। क्या फ़ायदा हुआ इस पूरे प्रोसेस का बच्चों? This is done for the cost effectiveness, क्योंकि अगर लेबोरेटरी में आर्टिफिशियल तरीके से अलग से पूरा सेटअप बनाते हैं और उसमें इस एंजाइम को प्रोड्यूस करते, पॉसिबल है, किया भी जाता है, तो वहाँ पर कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा आती है और मेडिसिन की कॉस्ट भी ज़्यादा हो जाती है। बट अगर इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट एनिमल्स को यूज़ करके हम उन्हीं में इन प्रोडक्ट्स को बना लें तो उनका जो भी प्रोडक्ट होता है उसको हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं या उससे आइसोलेट करेंगे तो डबल बेनिफिट हो गया ना फाइनेंशियली। एक तो वो प्रोडक्ट जा रहा है मार्केट में, प्लस उससे हमें वो मेडिसिन मिल गई, ठीक है। तो इन इस तरह से जो प्रोडक्ट्स, अ, मेडिसिन्स बनाई जाती हैं उनको कहा जाता है बायोलॉजिकल प्रोडक्ट, क्योंकि वो डायरेक्टली बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म से आइसोलेट किए जा रहे हैं या बायोलॉजिकल एनिमल के प्रोडक्ट में वो, अ, मेडिसिन प्रेजेंट है, ठीक है, क्लियर। तो बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स का एडवांटेज क्या हुआ, कॉस्ट इफेक्टिवनेस। और कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं कौन-कौन से बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स बनाए गए हैं। पहले लिख लेते हैं क्या होते हैं ये। The medicinal products, the medicinal products which are produced with the help of, with the help of economically, economically useful animals, जैसे कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ज़्यादातर कैटल्स, ठीक है, क्लियर। अब इसमें, अ, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स का एडवांटेज क्या है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस, और एग्जाम्पल्स क्या हैं उसके लिए मैं यहाँ पर एक टेबल बना देती हूँ एग्जाम्पल्स के लिए। विजिबल है पार्ट, इतनी जगह है हमारे पास कि आपको दिखे टेबल। अ, ठीक है, हो जाएगा इसमें आई थिंक। एडवांटेज इसका लिख दिया मैंने, कॉस्ट इफेक्टिवनेस। अब देखिए इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। दो एग्जाम्पल्स जो आपकी बुक में दे रखे हैं उससे रिलेटेड टेबल मैं यहाँ पे बना देती हूँ बच्चों, ठीक है। यहाँ बना रही हूँ मैं टेबल, आप लोग नोट कर लीजिएगा। इसमें तीन कॉलम कर लीजिए। एक तो Transgenic animals, उस प्रोडक्ट को हमने किस Transgenic animals से लिया, फिर उस प्रोडक्ट का नाम, वो कौन सा प्रोडक्ट है, और फिर उसका यूज़, कहाँ यूज़ किया जाता है, ठीक है, क्लियर। इसमें जो फर्स्ट एग्जाम्पल आपके बुक में दिया है प्रोडक्ट में, that is alpha one antitrypsin, enzyme का नाम दिया है एक, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन। ये इन्फ्लेमेशन, ये इन्फ्लेमेशन को कम करेगा, ये जो एंजाइम है नॉर्मली इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस को कम करता है। तो इसे कहाँ यूज़ किया जाता है? It is use to treat emphysema. पहले तो मुझे बताओ एम्फाइसीमा क्या था, आप सभी ने पढ़ रखा है बहुत बार, हेल्थ एंड डिजीज में मैंने भी पढ़ा है और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा होगा। Yes, it is the damage to alveolar wall, है ना। जब किसी भी वजह से जो क्रॉनिक स्मोकर्स हैं या निमोनिया में या कोई भी दूसरे लंग इन्फेक्शन में अगर एल्वियोलर वॉल डैमेज होने लगती है, ठीक है, तो उसका जो लाइटिक फ्लूइड होता है वो एल्वियोलाई में भर जाता है, इसकी वजह से रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो जाती है and patient feel dyspnoea, difficulty in breathing, है ना। तो वो जो सेल्स का इन्फ्लेमेशन हो रहा है, जो उन्हें डैमेज हो रहा है, उसको रोकने का काम करता है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन। हम सभी में होता है ये, ठीक है। बट जिन लोगों में एम्फाइसीमा है वहाँ इस अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन की डोज बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन को बनाने वाला जो जीन है उस जीन को आइसोलेट किया और उसे इंट्रोड्यूस किया एक शीप में, जिस एक Transgenic sheep में जिसका नाम है ट्रेसी शीप। ये फर्स्ट Transgenic sheep भी है, ध्यान रखना। बहुत सारी Transgenic sheep बनाई गई जिनमें से फर्स्ट Transgenic sheep जो है वो है ट्रेसी शीप। इसे आप Dolly sheep से मत कंफ्यूज हो जाना। अभी मैं इस टॉपिक के बाद आपको थोड़ा सा क्लोनिंग के बारे में बताऊंगी, एनसीईआरटी में नहीं है बट NEET में पूछ लिया जाता है। Cloning is a different thing ना, क्लोनिंग को Transgenic animal का पार्ट तो नहीं मान रहे हैं आप। क्लोनिंग में तो हम किसी एक ऑलरेडी प्रेजेंट शीप का क्लोन बना रहे हैं, किसी ऑर्गेनिज्म की एग्जैक्टली कॉपी प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ आप एनिमल में मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, नया जीन इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना, दोनों बिल्कुल अलग अलग चीज़ें हैं। जो फर्स्ट Transgenic sheep है वो है ट्रेसी शीप, और उस शीप में एक जीन एनकोड की, एक जीन इंट्रोड्यूस किया गया विच कोड्स फॉर एंटीट्रिप्सिन, और फिर उसके जो प्रोडक्ट्स है इस जीन, इस प्रोटीन को आइडेंट, सॉरी आइसोलेट करके उसे यूज़ किया गया टू ट्रीट एम्फाइसीमा, ठीक है। ये यूज़ मैंने आपको बता ही दिया फॉर कॉस्ट कटिंग, ठीक है। इसी तरह एक दूसरा एग्जाम्पल जो आपकी बुक में दिया है बच्चों, that is product का नाम है अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन, ठीक है। प्रोडक्ट का नाम है अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन आप सभी को पता है प्रोटीन होता है, लैक्टो वर्ड आप मिल्क के रेफरेंस में पढ़ते हैं, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि जो लैक्ट एल्ब्यूमिन है वो एक्चुअली में, अ, ह्यूमन मिल्क में प्र-, अ, प्रेजेंट होता है, ठीक है। आफ्टर डिलीवरी बेबी को फीड करने के लिए जो ह्यूमन मिल्क है उसमें न्यूट्री-, उसको न्यूट्रिशनली बहुत ज़्यादा बैलेंस करने के लिए अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन प्रेजेंट है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए, अ, जब मान लीजिए बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि जो भी न्यूबॉर्न है उसको मदर का मिल्क नहीं मिल पा रहा, कोई भी मिस हैपनिंग हो गई या मदर में मिल्क प्रोड्यूस नहीं हो पा रहा, तो उन्हें जनरली उसका ऑप्शन क्या होता है, आजकल तो खैर फार्मूला मिल्क भी आते हैं मार्केट में, बट पहले के टाइम में उसका ऑप्शन होता था काउ मिल्क, अभी भी दिया जाता है। Cow milk is a very good, uh, instead of, uh, जो क्या बोलते हैं केमिकल इंग्रेडिएंट है उनसे तो अच्छा ही है वो, ठीक है। या फिर कुछ लोग काउ मिल्क भी यूज़ करते हैं और फार्मूला मिल्क भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो काउ मिल्क दिया जाता है उसमें अल्फा लैक्टैल्ब्यूमिन बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया गया कि अल्फा लैक्टैल्ब्यूमिन बनाने वाले जीन को आइसोलेट किया, उससे Transgenic cow प्रोड्यूस की गई, वही काउ के एम्ब्रियो में उस जीन को इंट्रोड्यूस किया, उससे काफ बनेगा, फीमेल होगा, फीमेल काउ होगा तो वो उसमें क्या होगा, वो जो मिल्क बनाएगी उसमें लैक्ट एल्ब्यूमिन भी प्रेजेंट होगा, और इस मिल्क को यूज़ किया गया फॉर फीडिंग ह्यूमन बेबीज, ठीक है, क्लियर। तो इसका यूज़ क्या है, it is a more nutritional milk to feed human babies. भाई बायोटेक का अल्टीमेट यूज़ तो यही है ना, ह्यूमन वेलफेयर के लिए किसी ना किसी तरह से नए नए एक्सपेरिमेंट्स करना। और इसे प्रोड्यूस किससे किया गया, ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, बहुत कॉमनली पूछा जाता है, Rosie cow. और ये भी काउ में फर्स्ट Transgenic cow है बच्चों, सबसे पहली Transgenic cow जो प्रोड्यूस की गई that is Rosie cow. NCERT ने दोनों में फर्स्ट उसके एग्जाम्पल्स लिए हैं, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल्स आपको ध्यान में रखने हैं, क्लियर। और प्लस एनसीईआरटी में ऐसा भी लिखा है कि और भी जो कई सारी डिजीज़ हैं जैसे पीकेयू, जहाँ पे फिनाइल एलिनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की डेफिशिएंसी होती है, ठीक है, और या फिर सिस्टिक फाइब्रोसिस जो हमने पढ़ा, इनको भी ट्रीट करने के लिए कई सारे Transgenic animals प्रोड्यूस किए गए हैं जिनसे अलग-अलग तरीके से इनको ट्रीट किया जाता है, ठीक है, अ, क्लियर। तो ये आपको दो प्रोडक्ट्स याद रखने हैं, आप चाहें तो आप अपनी नॉलेज के लिए और भी इस टेबल में ऐड कर सकते हैं, बट, अ, बहुत ज़्यादा इन्हीं पे जनरली बहुत ज़्यादा इन चीज़ों पे क्वेश्चन आते नहीं हैं, तो यहाँ पे मैंने सिर्फ दो ही यूज़ आपसे इसके डिस्कस किए हैं, ठीक है। This is about the Biological products, इसका भी आप स्नैपशॉट ले लीजिए, you have to write down this in your notebook, ठीक है, डन। एप्लीकेशंस में आगे बढ़ें, ओके, ठीक है। नेक्स्ट एप्लीकेशन है, अ, एक ही दे रखा है आपकी बुक में वैक्सीन सेफ्टी टेस्टिंग और एक दे रखा है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, ठीक है। दोनों में सिर्फ इतना सा फर्क है कि वैक्सीन जो है, उसको वैक्सीन क्या करता है, डिजीज़ को प्रिवेंट करता है, और केमिकल यानी ड्रग्स वो डिजीज़ को ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ों का सेफ्टी टेस्ट ज़रूरी है, क्योंकि क्या पता वैक्सीन से बॉडी में कोई अनडिजायरेबल या साइड इफेक्ट ना हो जाए, तो उसको टेस्ट करने के लिए अगेन बच्चों यहाँ पर Transgenic animals यूज़ किए जाते हैं। और जो भी नई नई दवाइयाँ, मेडिसिन या ड्रग्स बनाए जाते हैं उनके टॉक्सिसिटी लेवल्स डिसाइड करने के लिए, डोजेज होती है ना हर मेडिसिन की कि इतनी डोज ही लेनी है, तो वो कैसे डिसाइड की जाती हैं, उसके लिए भी अगेन एनिमल्स को यूज़ किया जाता है। पहले एनिमल्स में ऐसे जीन्स इंट्रोड्यूस किए जाते हैं जो उन्हें उस मेडिसिन के लिए सेंसिटिव बनाएं, और फिर उन पर उस उस मेडिसिन या उस ड्रग, उस केमिकल के इंजेक्शंस देकर उनमें देखते हैं कि आ, किस लेवल पर टॉक्सिसिटी शो कर रहे हैं ये, ठीक है। तो बिल्कुल सबसे मिनिमम डोज कैलकुलेट की जा सकती है, क्योंकि हमने उस एनिमल को सेंसिटिव बना दिया। अब सेंसिटिव बनाने के बाद हमने वो ड्रग इंजेक्ट किया, तो अगर सेंसिटिव है तो कितनी डोज को वो टॉलरेट कर सकता है और कहाँ टॉक्सिसिटी शो करेगा, इस तरह उसकी टॉक्सिसिटी डोज डिसाइड कर ली जाती है, ठीक है। तो सिंपली इन दोनों यूजेस को भी हम लिख लेते हैं। The fourth one is vaccine safety, vaccine safety testing. एक तो केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग हो गया, एक वैक्सीन सेफ्टी टेस्टिंग हो गया। तो वैक्सीन सेफ्टी टेस्टिंग में क्या किया जाता है, simply transgenic animals, transgenic animals की जगह मैं माइस लिख देती हूँ, क्योंकि ज़्यादातर अगेन यहाँ पर भी पहले माइस पर टेस्ट होते हैं, फिर मंकीज पर होते हैं, फिर ह्यूमंस पर होते हैं, ठीक है। तो transgenic mice are designed to test safety of vaccine. पहले ट्रांसजेनिक माइस पर करते हैं, अगर वो सक्सेसफुल रहता है, if successful then then testing is done on transgenic monkeys, ठीक है। Transgenic monkeys, monkeys near relatives में आते हैं, है ना, नो डाउट एप्स सबसे ज़्यादा नियर रिलेटिव है, बट एप्स इतने कॉमनली अवेलेबल होना पॉसिबल नहीं है और बहुत बड़े क्रिएचर्स हैं तो उन्हें एक्सपेरिमेंटली यूज़ करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मंकीज़ को यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो then it is done on transgenic monkeys, then trials done on human volunteers, ठीक है, तब जाके उस वैक्सीन को कमर्शियलाइज किया जाता है, ओके। और आपकी बुक में एक एग्जाम्पल दे रखा है, use of sorry transgenic monkeys, transgenic sorry transgenic mice are used for testing safety of polio vaccine. हो सकता है ना इस तरह का क्वेश्चन बन जाए कि भाई पोलियो वैक्सीन की सेफ्टी टेस्टिंग के लिए किसे यूज़ किया जाता है। ऑप्शंस आ जाएंगे ट्रांसजेनिक मंकीज, Transgenic sheep, Transgenic mice या ट्रांसजेनिक काउ। तो आपने सब कुछ एक ही जगह पढ़ा है तो वहाँ NEET में हम कोरिलेट नहीं कर पाते और कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने ये स्टेटमेंट अलग से लिख दिया कि पोलियो के सेफ्टी टेस्टिंग के लिए ट्रांसजेनिक माइस को यूज़ किया गया। वैसे मोस्टली माइस ही यूज़ होते हैं, बट ठीक है, अगर अलग से मेंशन किया एनसीईआरटी ने तो हम भी लिख लेते हैं। Then fifth आता है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, जिसको Toxicity testing भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर हम केमिकल की सेफ्टी डोज डिसाइड करने के साथ साथ टॉक्सिक डोज भी डिसाइड कर रहे हैं। ठीक है, इसमें सिंपली लिख लीजिए, इसको एक्सप्लेन तो मैंने आपको कर ही दिया कि किस तरह किया जाता है। तो यहाँ पर भी Transgenic animals, यहाँ पे क्यों ज़रूरत पड़ी Transgenic animals की, क्योंकि पहले उनमें ऐसे जीन्स इंट्रोड्यूस करेंगे जो उस केमिकल के लिए उसे सेंसिटिव बनाएं। Transgenic animals are designed by introducing gene which make the animal sensitive, which make the animal sensitive to a particular chemical. जिसके लिए भी हमें टेस्ट करना है उसके अकॉर्डिंग जीन्स को इंट्रोड्यूस किया जाता है। बहुत सारी नॉलेज होनी चाहिए यहाँ पे चीज़ों की। हम तो बहुत मान लीजिए point zero zero one percent चीज़ें भी नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम सिर्फ उसका बहुत सुपरफिशियल वे देख रहे हैं। तो Transgenic animals को डिज़ाइन किया जाता है कैसे, by introducing the gene which make the animal sensitive to a particular chemical, ठीक है, और फिर उसकी डोज डिसाइड की जाती है। Then chemicals, then chemical is injected to study its effect, its effect and toxicity level. Simple, ठीक है, इसी को Toxicity testing कहा जाता है। इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। एक यूज मैं एडिशनल आपको बता देती हूँ जो एनसीईआरटी में नहीं है, बट आप ध्यान रख सकते हैं। यहीं पर हम लिख लेते हैं इस यूज को बच्चों, that is molecular farming, ठीक है। जो आप प्रोडक्ट्स, जितनी भी मेडिसिन्स, या फिर एक टर्म लिख लीजिए, एप्लीकेशन नहीं तो एक टर्म है मॉलिक्यूलर फार्मिंग। मे बी अगर कभी कभार NEET में इस तरह के टर्म्स पे क्वेश्चन आ जाता है तो फार्मिंग वर्ड जब हम पढ़ते हैं तो हम जनरली फार्मिंग को एग्रीकल्चर से कोरिलेट कर लेते हैं, बट यहाँ पर मॉलिक्यूलर फार्मिंग जो टर्म है वो यूज़ होती है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के रेफरेंस में। आपको पता है Transgenic animals को हम कई जगह यूज़ कर रहे हैं, तो Transgenic animals को यूज़ करके बहुत बड़े अमाउंट में कई सारी मेडिसिन्स बनाई गई हैं, जिसकी वजह से जो फार्मा इंडस्ट्री है उसमें बहुत अच्छा इवोल्यूशन, मतलब उसमें बहुत रिवॉल्यूशन हुआ है, ठीक है, बहुत बड़े हैं बहुत सारे प्रोडक्ट, जैसे इंसुलिन आपने पढ़ा है ना, इंसुलिन को तो चलो, इंसुलिन को तो चलो ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया था, बट जैसे अभी हमने दो प्रोडक्ट्स पढ़े, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन या और भी कई मेडिसिन को जिन्हें Transgenic animals की हेल्प से आइसोलेट किया जा रहा है। यस, इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। तो इनको, इनकी वजह से Transgenic animals के यूज से मेडिसिन्स को बनाना क्या कहलाता है, मॉलिक्यूलर फार्मिंग, ठीक है। इसे रब करके मैं लिख देती हूँ इस टर्म के बारे में। हाँ जी, तो नोट डाल के आप लिख लीजिए एक टर्म लास्ट में, क्योंकि ये टर्म Transgenic animals से रिलेटेड है, इसलिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं मॉलिक्यूलर फार्मिंग। स्पेलिंग में ये भी लिखा हुआ आ सकता है बच्चों, या फार्मिंग इस तरह भी लिखा जाता है इससे। अगर ये लिखा हुआ आएगा तब तो आप फिर भी आइडेंटिफाई कर लेंगे कि फार्मा जो है वो मेडिकल से रिलेटेड है, but this farming should not be confuse with agriculture. ये मेडिकल और एनिमल्स का, अ, कोरिलेटेड टर्म है, ठीक है। क्या होता है molecular farming? The use of transgenic animals for manufacturing drugs on large scale is called molecular farming, ठीक है। और इससे क्या फायदा हुआ? It revolutionize the pharmaceutical industry, it revolutionize the pharmaceutical, ये मैंने इसलिए लिखा है जिससे आप कोरिलेट कर सकें कि ये किससे रिलेटेड है, इंडस्ट्री। बहुत सारी मेडिसिन जो हमारे पास ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल नहीं थी या थी ही नहीं अवेलेबल, जिनको लेबोरेटरी में बनाना पॉसिबल नहीं था, उन्हें Transgenic animals की हेल्प से मैन्युफैक्चर किया जाता है और कमर्शलाइज किया जाता है मार्केट में, ठीक है। क्लियर? जस्ट ये टर्म लिख लीजिए, अगर बाई चांस NEET में इस तरह के टर्म पे कोई क्वेश्चन हो तो ध्यान रखिएगा। डन, नोट कर लिया आपने? चलिए अब, अ, एनसीईआरटी में Transgenic animals टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ। अब एनसीईआरटी में इसके बाद डायरेक्टली एथिकल इश्यूज पे डिस्कशन कर रखा है, बट उससे पहले थोड़ा सा मैं यहाँ पर क्लोनिंग से रिलेटेड कुछ चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगी आपसे, क्योंकि उसका जो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है डॉली शीप, जिसको फर्स्ट, अ, सक्सेसफुल क्लोन भी माना जाता है एनिमल्स में, तो उसे कैसे प्रोड्यूस किया गया उसकी टेक्निक हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे और कब और कहाँ प्रोड्यूस किया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं in the next topic cloning, ठीक है बच्चों। तो अब आप अपने नोट्स में Transgenic animals के बाद नेक्स्ट हेडिंग डालिए क्लोनिंग। यहाँ मैंने ब्रैकेट में लिखा है जीन, सेल और ऑर्गेनिज्म। क्यों? क्योंकि जीन क्लोनिंग के बारे में तो आप बहुत अच्छे से पढ़ ही चुके हैं आरडीएनए टेक्नोलॉजी में, जैसे आपने पीसीआर में डीएनए की कॉपीज बनाई या क्लोनिंग वेक्टर को यूज़ करके, प्लाज्मिड को यूज़ करके उसकी कॉपीज बनाई, तो that is gene cloning.
सेल क्लोनिंग का मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जैसे कि बैक्टीरिया सेल से सेल्स बनाते हैं, वो सेल्स, अ, मेन उसकी आइडेंटिकल होती है। हमारे में भी होता है ना, हमारे में क्या होता है, रिप्रोडक्शन नहीं होता, लेकिन, अ, जो सेल्स हैं वो माइटोसिस करके डिवाइड करके जो डॉटर सेल्स बनाती हैं, सोमैटिक सेल्स हमारी, तो वो भी तो एक तरह की सेल क्लोनिंग ही हुई, ठीक है। और ऑर्गेनिज्म क्लोनिंग जो है ये आपके लिए ज़रूर न्यू है कि यस, अ, नेचुरली तो ऑर्गेनिज्म क्लोनिंग भी आप पढ़ चुके हैं, जैसे प्लांट्स में वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होता है या लोअर एनिमल फ्रेगमेंटेशन करते हैं, ये इन प्रोसेस से क्या होता है, उनसे वो अपनी जैसी ही बडिंग करते हैं, ठीक है, स्पोर्यूलेशन करते हैं, तो they all are organism cloning, जहाँ पर उन्हीं के किसी सेल से एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है और वो ऑर्गेनिज्म अपने पेरेंट ऑर्गेनिज्म का बिल्कुल जेनेटिकली आइडेंटिकल होता है। बट यहाँ हमें क्या डिस्कस करना है, यहाँ हम ऑर्गेनिज्म क्लोनिंग का एक केस डिस्कस करेंगे जो कि आर्टिफिशियल तरीके से किया गया, यानी शीप जो कि एक हायर एनिमल है, you all know mammals की कैटेगरी में आता है, तो मैमल्स में तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि शीप अपने जैसा शीप बना ले, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होता है। बट लेबोरेटरी में बायोटेक्नोलॉजी, जो बायोटेक्नोलॉजिस्ट हैं उन्होंने ऐसा अटेम्प्ट किया, ऐसा ट्राई किया जिसमें शीप, एक हम पढ़ेंगे, एक एडल्ट शीप के जैसा क्लोन बनाया गया। अब वो कैसे पॉसिबल है, क्योंकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो करते नहीं है, तो कोई पर्टिकुलर मेथड होगा जिसकी हेल्प से इसको प्रोड्यूस किया गया, तो वो मेथड हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे और आप देखेंगे कि yes cloning of organism is possible. लेकिन ये बहुत, मतलब इस पे बहुत, ये बहुत डिबेटेबल चीज़ है बच्चों, बहुत सारी जगह पर इसको हाईली अपोज किया जाता है कि अगर इस तरह से क्लोन्स बनने स्टार्ट हो गए, ह्यूमन बींग्स के भी क्लोन बनने लगे या किसी भी एनिमल या स्पीशीज़ का क्लोन बनने लगा, तो it will cause undesirable effects on the nature, क्योंकि हम नेचर के साथ ये एक बहुत बड़ा मैनिपुलेशन है और ना ही ये कोई डिजायर्ड मैनिपुलेशन है, ठीक है। तो इस, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे नेचुरल मेथड अवेलेबल हैं जो इकोनॉमिकल प्रोडक्ट्स हैं एग्रीकल्चर में, उनकी कॉपी करने के लिए, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, तो इसलिए कई सारी जगह पर क्लोनिंग पर बैन भी लगे हुए हैं, ठीक है। बट जो डॉली शीप जो प्रोड्यूस की गई फर्स्ट टाइम, उसके बारे में हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे, जिस पे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो पहले मैं आपको डेफिनेशन बता देती हूँ, क्लोनिंग होता क्या है। सिंपली क्लोनिंग की डेफिनेशन लिख लेते हैं हम। The process of producing genetically identical, अगर जेनेटिकली आइडेंटिकल है तो बट ऑब्वियस उसका जो मॉर्फोलॉजी है, एनाटमी है, सब कुछ एक जैसा ही होगा, फिनोटाइपिकली भी आइडेंटिकल ही होगी वो। The process of producing genetically identical copies, copies लिख दिया मैंने, अब वो चाहे जीन की कॉपी हो, सेल की कॉपी हो या ऑर्गेनिज्म की कॉपी हो। The process of producing genetically identical copies either in vitro और इन विवो। अब हम यहाँ पर ये भी ऐड, ऐड कर रहे हैं हमारी डेफिनेशन में, इन विट्रो और इन विवो दोनों ही तरीके से क्लोनिंग करवाई जा सकती है या होती है, ठीक है। ईदर इन विट्रो और in vivo is called cloning.
ठीक है, इट कैन बी नेचुरल और आर्टिफिशियल। ठीक है, नेचुरल क्लोनिंग भी होती है और आर्टिफिशियल क्लोनिंग भी होती है। नेचुरल क्लोनिंग तो आप बायोलॉजी में शुरू से पढ़ते ही आए हैं, in the form of asexual reproduction. Natural cloning तो एक तरह से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही हुआ, ठीक है, और आर्टिफिशियल क्लोनिंग हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्लियर? ये लिख लीजिए आप डेफिनेशन। देन प्रिंसिपल क्या रहता है बच्चों क्लोनिंग का? कोई भी अगर क्लोनिंग कर रहा है, चाहे वो नेचुरली है चाहे हम करवा रहे हैं, तो क्यों पॉसिबल हो पाया क्लोनिंग करवाना? पढ़ा था आप लोगों ने एक टर्म टोटीपोटेंसी, बहुत सारी जगह पढ़ा होगा टिश्यू कल्चर में, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में। क्या होता है टोटीपोटेंसी वर्ड का मीनिंग? क्लोनिंग जो है वो किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है? Cloning is possible, cloning is possible because of a special property of cell, a special property of cell, that is which property? Totipotency. What is the meaning of this term? बताइए, पता होगा बहुत सारे स्टूडेंट्स को। यस, टोटीपोटेंसी वर्ड का मीनिंग होता है, यहाँ पे जो T O T I word है, टोटी मीन्स इन टोटो यानी होल, है ना। इन टोटो वर्ड का मतलब होता है बच्चों होल, और पोटेंसी का मतलब आप सभी को पता है कैपेसिटी। तो अगर कोई किसी सेल में, स्टेम सेल भी आप इसके एग्जाम्पल बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। आप सभी को पता है जब एम्ब्रियोनिक स्टेज में हमारा डेवलपमेंट स्टार्ट होता है तो हमारे एम्ब्रियो में कुछ ही सेल्स होती हैं और वो जो स्टेम सेल्स हैं वो धीरे-धीरे डिफ्रेंशिएट, डिवाइड भी करती जाती हैं, नंबर ऑफ सेल्स भी बढ़ता है और डिफ्रेंशिएट करके हमारे बॉडी के सारे ऑर्गन्स बना देती हैं, है ना। इसी तरह प्लांट में होता है, जब प्लांट का जो, अ, एम्ब्रियो होता है, ठीक है, तो एम्ब्रियो में जितनी भी सेल्स हैं वो अनडिफरेंशिएटेड सेल्स हैं, बट धीरे-धीरे वो डिवाइड करके नंबर ऑफ सेल्स भी बढ़ाती हैं और उन्हीं में से कुछ सेल्स रूट में डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, कुछ शूट बनाती हैं, कुछ लीव्स बनाती हैं। तो लेकिन स्टार्टिंग में जो सेल्स का ग्रुप था वो तो एक जैसी ही सेल्स थी और उन्हीं ने, ऐसा तो नहीं था कि शुरू में ही डिसाइड हो गया था, एक सिंगल जाइगॉट से हुई थी स्टार्टिंग, तो तब तो डिसाइड नहीं हुआ था कि इस जाइगॉट ने, है ना, पा-, या फिर पांच सेल बनी है इसमें से ये भाई रूट ही बनाएगी, ये शूट ही बनाएगी, ऐसा तो नहीं है। हर सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म या एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म अपनी लाइफ एक ही सेल से स्टार्ट करता है और वो जो सेल है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के केस में वो जाइगॉट होती है, है ना, और उसी जाइगॉट से बहुत सारी सेल बनती है और धीरे-धीरे उन्हीं सेल्स के डिफरेंशिएशन से पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बनता है। तो कहीं ना कहीं नेचर भी तो टोटीपोटेंसी को ही यूज़ कर रही है ऑर्गेनिजम्स को क्रिएट करने के लिए। तो इसी टोटीपोटेंसी को यूज़ किया गया क्लोनिंग के लिए कि पहले उन सेल्स को आइडेंटिफाई करें जिनमें ऐसी कैपेसिटी है जो पूरा ऑर्गेनिज्म बना सके, और फिर उन सेल्स को कुछ आर्टिफिशियल मेथड से, नेचुरली तो वो करती ही हैं, कुछ आर्टिफिशियल मेथड से यूज़ करके उनसे पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बनाकर देखा जाए। बस वो सेल किसी एक ही पेरेंट की सेल होनी चाहिए, तभी वो, अ, क्लोन बनेगा अपने उस पेरेंट का। अगर दो पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट है फिर तो वहाँ वेरिएशंस आ जाएंगे, या फिर दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म का इन्वॉल्वमेंट भी हो सकता है। अगर हम दो, दो सेल्स लें, उन दोनों में से एक एक सेल, एक की सेल न्यूक्लिएटेड हो और एक की सेल ई न्यूक्लिएटेड हो, एक में से न्यूक्लियस हटा दें, उसके जीन्स हटा दें, बस हमने जस्ट उस सेल को यूज़ किया है। क्यों, ये मैं भी आपको बताऊंगी। ये मैं आपको हल्का सा ले जा रही हूँ डॉली शीप की तरफ कि किस तरह डॉली शीप को प्रोड्यूस किया होगा। ठीक है, तो टोटीपोटेंसी का मीनिंग आपको पता है क्या है, लिख देते हैं हम। What is totipotency? The capacity of a cell to produce or differentiate into complete organism या whole organism. अगर किसी सेल के पास ऐसी प्रॉपर्टी है जो पूरा ऑर्गेनिज्म बना सकती हो, धीरे-धीरे डिवाइड करके डिफ्रेंशिएट हो सकती हो उनमें सेल्स, तो that is called totipotency. ठीक है, और टोटीपोटेंसी की वजह से ही क्लोनिंग पॉसिबल है। जितने भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो भी टोटीपोटेंसी से ही पॉसिबल है। ठीक है, जस्ट आपसे वन मार्क में अब NEET में पूछा जाए कि, uh, why how cloning is possible because of which property of cell, then you have to, uh, choose the correct option, totipotency. ठीक है, डन, इतना नोट कर लिया, रब कर दें इसे। हाँ जी बच्चों, तो अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। जो आपने हेडिंग लिखी है क्लोनिंग, उसमें डेफिनेशन हो गया, उसका प्रिंसिपल हो गया। Now example, the most common example of organism cloning is Dolly sheep. ठीक है, इसी के बारे में हम पढ़ेंगे। ऐसे तो बहुत सारे, कई सारे क्लोनिंग के एग्जाम्पल्स हैं, अ, जैसे कि एक सीसी, अ, कैट भी है, कैट का क्लोन भी बनाया गया था, और भी कई सारे क्लोन्स हैं, बट हम सिर्फ इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। डॉली शीप से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं पहले। इसका जो लाइफ, जो लाइफ, अ, स्पैन है वो है 5 जुलाई 1996 से 14 फरवरी 2003। ठीक है, और हालांकि, अ, 5 जुलाई 1996 को इसे प्रोड्यूस कर लिया गया था, बट जो अनाउंसमेंट हुआ था वो 1997 में हुआ था, है ना। तो इसलिए जो कभी-कभार कुछ बुक्स में ऐसा भी लिखा रहता है कि 1997 में डॉली शीप को सबसे पहले बनाया गया, बट इसका जो एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ है वो ये कहलाएगा। ठीक है, then, अ, कहाँ इसको प्रोड्यूस किया गया या कौन है ये Dolly sheep? It is world's first mammalian clone या एनिमल क्लोन। क्वेश्चन किसी भी तरह से आ सकता है, which is the first animal clone या which is the world's first mammalian clone. ध्यान रखिएगा, world's first mammalian clone successfully produced. Okay, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा बच्चों, अगेन मैं कह रही हूँ, कई बार जब क्वेश्चन आता है तो, अ, ट्रांसजेनिक पे अगर क्वेश्चन आएगा तो ट्रेसी शीप, क्लोनिंग पे अगर क्वेश्चन आएगा तो डॉली शीप। जब भी वो कोई इस तरह का क्वेश्चन फ्रेम करेंगे तो ऑप्शन में डॉली और ट्रेसी दोनों रखेंगे, you have to identify the correct option. ठीक है, कहाँ प्रोड्यूस किया गया इसको? प्रोड्यूस्ड एट रॉजलिन इंस्टीट्यूट, जहाँ पे सबसे ज़्यादा क्लोनिंग के एक्सपेरिमेंट्स हुए, रॉजलिन इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड। ठीक है, मे बी पूछ लें अगर।
क्लियर? देन, uh, इसको किससे प्रोड्यूस किया गया? इनको जिस दो शीप, अब देखो दो शीप क्यों यूज़ करनी पड़ी इसको प्रोड्यूस करने में, क्योंकि एक शीप अगर हम किसी एक शीप की क्लोन बनानी है मान लो हमें, ठीक है, अब शीप में ऐसी कोई सेल है क्या, ह्यूमन में देख लो चलो आप, ह्यूमन में ऐसी कोई सेल है क्या? अब एडल्ट ह्यूमन में हम जब हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में थे तब तो हमारे में स्टेम सेल्स थी, अम्बिलिकल कॉर्ड में भी स्टेम सेल्स थी, बट अगर आप किसी एडल्ट ह्यूमन का क्लोन बनाना चाहो, एडल्ट शीप का क्लोन बनाना चाहो, तो एडल्ट में तो अब ऐसी कोई सेल नहीं रही जिसके पास टोटीपोटेंसी हो। हाँ ठीक है, हम कहते हैं कहीं ना कहीं लिवर में रीजनरेशन की कैपेसिटी होती है कि कुछ पार्ट अगर डैमेज हो जाए तो बची हुई सेल्स हैं वो उस पार्ट को दोबारा बना देंगी, बट वो तो रीजनरेशन है ना ओनली। ऐसी तो कोई सेल एडल्ट एनिमल्स में नहीं है, हायर एनिमल्स में, कि एक ही सेल पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना दे। जैसे लिजर्ड में भी आप बोलते हो कि जो टेल का कट पार्ट है वो तो दोबारा बन सकता है, बट उस कट टेल से पूरी लिजर्ड तो नहीं बन सकती ना। तो एडल्ट ऑर्गेनिजम्स में टोटीपोटेंसी की कैपेसिटी नहीं होती है, है ना। तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, एक सिंगल शीप से तो उसका क्लोन बनाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारे पास कोई टोटीपोटेंट सेल ही नहीं है। तो हमें कोई ऐसी सेल चाहिए जिसको डिवाइड करके न्यू ऑर्गेनिज्म बनाए। और एनिमल्स में वो सेल्स कौन होती हैं? वो सेल्स होती हैं ज-, अ, ज-, आपकी जर्मिनल सेल्स, ठीक है, यानी कि एग सेल या स्पर्म, जब उन दोनों का फ्यूजन होता है, जायगॉट बनता है, तो वो फिर डिवाइड करके नया ऑर्गेनिज्म बनाता है। जायगॉट को अगर आप यूज़ करेंगे तो वो तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट है, वो तो वेरिएशन, वो तो ऑलरेडी वेरिएशन से बना है, तो वो भी यूज़ नहीं कर सकते। तो क्या करें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए? तो यहाँ पर दो शीप को यूज़ किया गया क्लोनिंग के लिए। एक शीप से ली गई एग सेल जिसके पास आगे नया ऑर्गेनिज्म बनाने की कैपेसिटी होती है किसी और सेल से फ्यूज़ होने के बाद, नो डाउट, ठीक है। और एक तरफ लिया गया कोई भी एक सोमैटिक सेल को जो कि डॉली शीप में यूज़ की गई थी, मेमोरी ग्लैंड की सेल, ठीक है। तो मेमोरी जिसका आपको, जिसका हमें आइडेंटिकल कॉपी बनाना है, जिसका डॉली शीप को जिस शीप के आइडेंटिकल बनाया गया उसकी मेमोरी ग्लैंड सेल ली गई, क्योंकि मेमोरी ग्लैंड सेल का न्यूक्लियस रखा जाएगा। क्यों? क्योंकि जो शीप बनेगी वो तो टू एन होगी ना। अगर एग सेल को न्यूक्लिएटेड रखें और मेमोरी ग्लैंड सेल को ई न्यूक्लिएटेड कर दें तो फिर तो एग सेल तो एन होती है, तो जो नया ऑर्गेनिज्म बनेगा वो एन होगा। इसलिए सोमैटिक सेल न्यूक्लिएटेड रहेगी और जो जनरेटिव सेल ले रहे हैं हम एग सेल, वो कैसी है, उसको ई न्यूक्लिएटेड कर देंगे और दोनों सेल्स का फ्यूजन करवाएँगे। जैसे एग स्पर्म के साथ फ्यूजन करता है, यहाँ पर मेमोरी ग्लैंड सेल के साथ फ्यूजन करेगा और जो नई सेल बनेगी कंपोजिट सेल, उसको डिवाइड करेंगे एम्ब्रियोनिक स्टेज तक और फिर इम्प्लांट किया उसको एक सरोगेट मदर में। इसमें इसके लिए एक थर्ड ऑर्गेनिज्म यूज़ किया गया, third sheep, third sheep use की गई और फिर उससे जब बर्थ हुआ तो that was a female sheep जिसका नाम रखा गया डॉली, ठीक है। इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के और भी दिमाग में होंगे कि ये क्यों किया गया, ये कैसे किया गया, बट इतनी सारी डिटेल्स आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है, ठीक है। फिर आप लोग इसके डिटेल में बहुत ज़्यादा जाएँगे तो बहुत कंफ्यूज हो जाएँगे। नॉलेज के लिए आप कोई आर्टिकल पढ़ सकते हैं, बट जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आपको यहाँ पर नोट डाउन करा देती हूँ, ठीक है, क्लियर। तो इसे कहाँ पर, अच्छा इसका एक फिर लास्ट में क्या प्रॉब्लम हुई, इसको फिर रोजलिन इंस्टीट्यूट में ही रखा गया, uh, for the further observations. Six years तक तो नॉर्मली इसने अपनी ग्रोथ की, बट सिक्स ईयर से थोड़ा ऊपर, मतलब आई ये इसका लास्ट है ना फोर्टीन फरवरी, तो फोर्टीन फरवरी को इसकी डेथ हो गई at the age of some six point some months, है ना, six years plus some months. क्यों? क्योंकि इसमें एक कोई सीवियर लंग इन्फेक्शन हो गया था जिसको क्योर करने का बहुत ट्राई किया गया लेकिन वो क्योर नहीं हो सका, और इस वजह से क्लोनिंग पे क्वेश्चन उठे कि आप जब शीप को ही मेंटेन नहीं कर सके सिक्स इयर्स तक, तो उसका एक कुछ लोगों ने उसका एक रीज़न ये भी कहा कि शायद जो क्लोनिंग से बने हुए ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी प्री मेच्योर डेथ हो जाती है, क्योंकि उनका जो डीएनए यूज़ किया, जो जीनोम यूज़ किया था वो लिया था मैमरी ग्लैंड सेल से, और मैमरी ग्लैंड सेल थोड़ी ओल्डर है ना, फ्रेश सेल तो बनी नहीं है स्पर्म और एग की तरह, तो इसलिए हो सकता है वो ओल्डर डीएनए है, इस वजह से वो जल्दी डीजनरेट हुआ होगा या जो भी उससे रिलेटेड कॉन्सिक्वेंसेज है, तो जो क्लोन्ड ऑर्गेनिजम्स हैं उन, उनकी प्री मेच्योर डेथ हो जाती है। इसकी वजह से कई सारे जगह पर क्लोनिंग एक्सपेरिमेंट्स को बैन कर दिया गया। ठीक है, क्लियर। तो ये पॉइंट भी हम यहाँ लिख देते हैं, Dolly died in, sorry, Dolly died at the age of six years, approx six years, not exactly, six point something, ठीक है, due to a severe lung infection, a severe lung infection which can't be treated, जिसे ट्रीट नहीं किया जा सका, which can't be treated, it proves that cloned organisms, it suggests लिख देते हैं, it suggests that cloned organisms die prematurely, may die prematurely because of older DNA source। ठीक है, एग सेल का तो ले नहीं सकते ना क्योंकि एग सेल फ्रेश बनी हुई सेल है, लेकिन है तो वो एन, स्पर्म भी एन है, तो इसलिए लेनी तो कोई सोमैटिक सेल ही पड़ेगी, और सोमैटिक सेल्स जो हैं उनमें डीएनए सोर्स ओल्डर होता है। ठीक है, क्लियर, ये लिख लिया आप लोगों ने। अब मैं फटाफट से इसका शॉर्ट में प्रोसेस और लिख देती हूँ कैसे इसको प्रोड्यूस किया गया। हम्म, क्लोनिंग मेथड, इसका क्लोनिंग मेथड क्या था देखिएगा बच्चों, डॉली शीप में ही लिख रहे हैं हम। इसमें क्या किया गया, दो डोनर शीप ली गई, एक को कहेंगे हम साइटोप्लाज्मिक डोनर। कौन होगा साइटोप्लाज्मिक डोनर? जिससे मैं एग सेल निकालूंगी क्योंकि उसका न्यूक्लियस रिमूव हो जाएगा, और दूसरी तरफ होगा न्यूक्लियर डोनर। ठीक है, इनके भी स्पीशीज़ के नाम हैं अलग-अलग, बट वो आपको नहीं याद करने हैं। साइटोप्लाज्मिक डोनर शीप और न्यूक्लियर डोनर शीप। ठीक है, आप चाहें तो मैं स्पीशीज़ का नाम भी लिख देती हूँ, जस्ट अ मिनट। जो साइटोप्लाज्मिक डोनर शीप है उसकी स्पीशीज़ है Scottish black face, black faced sheep है इसलिए उसके नाम में ब्लैक फेस आ रहा है। और दूसरी है फिन डॉर्सेट, ठीक है, इससे ज़्यादा डिटेल पे बिल्कुल मत जाइएगा नाउ, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर क्या किया गया, ये साइटोप्लाज्मिक डोनर शीप है ना, इससे निकाला गया एग सेल को और उसे किया गया इन्यूक्लिएटेड, उसके न्यूक्लियस को रिमूव कर दिया। और जो दूसरी स्पीशीज़ है फिन डॉर्सेट, वहाँ से लिया गया मैमरी ग्लैंड सेल को, ठीक है। आपको प्रोसेस कहीं कोई लिखना नहीं है डिटेल में, सिर्फ क्वेश्चन आ जाए इससे रिलेटेड NEET में तो ध्यान रखना है, बोर्ड में तो ये टॉपिक है ही नहीं। मैमरी ग्लैंड सेल को सेम वैसा ही रखेंगे जैसा वो है, ठीक है, लिख देती हूँ जिससे आप कंफ्यूज ना हो। ये न्यूक्लिएटेड है, ठीक है, इसका न्यूक्लियस रिमूव नहीं करना है। अब इन दोनों सेल्स का फ्यूज़न करवा दिया गया, fusion by electrical impulse, culture medium में रखेंगे, इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस देंगे तो दोनों का फ्यूज़न होगा। और फ्यूज़न से जो रिजल्टेंट सेल बनी इसको कहेंगे कंपोजिट सेल, ठीक है। और इसमें जो न्यूक्लियस है बच्चों वो किसका है भाई, एग सेल का न्यूक्लियस तो हमने रिमूव ही कर दिया था, मैमरी ग्लैंड सेल का न्यूक्लियस रखा था ना हमने, तो ये जो न्यूक्लियस है this is the nucleus of mammary gland cell, yes और नो। तो इसका मतलब जो आगे क्लोन बनेगा वो किसके आइडेंटिकल होगा, वन के या टू के, डोनर टू के, ठीक है, मैमरी ग्लैंड सेल, ठीक है। अब इस कंपोजिट सेल को कल्चर करें, कल्चर करेंगे तो थोड़ा सा डिवाइड करने लगेगा, कल्चर मीडियम लिख देते हैं। On culture medium it start to divide, so it will form early embryo. ये क्या बन गया, अर्ली एम्ब्रियो। और फिर इस अर्ली एम्ब्रियो को इम्प्लांट किया गया एक थर्ड, अ, शीप में, ठीक है। यहाँ दिख जाएगा आप लोगों को कि साइड में लें, साइड में लिख देते हैं। ये जो अर्ली एम्ब्रियो है it implanted in surrogate mother, surrogate sheep, है ना। सरोगेसी आप पढ़ चुके हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ में, जो भी, अ, एम्ब्रियो को क्या, अ, एम्ब्रियो को यूट्रस में, जिसका अगर मान लीजिए किसी और सोर्स से एम्ब्रियो बना है और उसे किसी थर्ड मदर में इम्प्लांट किया जाता है यूट्रस में, तो ऐसी मदर को सरोगेट मदर कहते हैं, ठीक है। Implanted in uterus, that is the surrogate sheep. और उससे बर्थ हुआ किसका, give birth to female lamb, जिसका नाम रखा गया डॉली शीप। ठीक है, क्लियर। तो इस तरह डॉली शीप को प्रोड्यूस किया गया। ओके, तो ये सिंपली मेथड है, आप लिख लीजिएगा। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपसे ये पूछेंगे कि Dolly sheep is the fusion of, तो दो एड-, दो एडल्ट फिश की सेल्स ली गई थी, कौन सी, एक एग सेल है और एक मैमरी ग्लैंड सेल है। ठीक है, कौन सी सेल्स के फ्यूजन से बनाया गया। This is about the cloning. ठीक है, तो आज के लेक्चर को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। हमारी सारी एप्लीकेशन जो हमें पढ़नी थी बायोटेक्नोलॉजी की वो हमने कंप्लीट कर ली है। First agricultural, second medicinal, third transgenic animals and fourth cloning. ठीक है, लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट जो कि लास्ट होगा, we will discuss the about the ethical issues, जिसमें हम बायोपायरेसी, बायोपेटेंट और कुछ कमेटीज़ के नाम पढ़ेंगे जो बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट्स पर कंट्रोल करती हैं। Okay, till then keep practising MCQs.